Hello everyone, wishing you very warm welcome on this wonderful platform and of course this session. कैसे हैं भाई आप सब लोग? जैसा कि मुझे रिसेंट पता चला कि आप सबका पेपर Anatomy and Physiology का bsc nursing part 1st year अच्छा हुआ। कुछ बच्चों ने कहा कि सर कुछ छूट गया हमारा क्वेश्चन, फिजियो अच्छी नहीं हुई, Anatomy अच्छी नहीं हुई, जो भी था। बेशक ये सेशन है, मैं इस बात के लिए एकदम पूरी तरह इंश्योर हूं, जो क्वेश्चन पेपर हमने यहाँ पे अपलोड किए थे as a guess paper, important questions, अगर जिन बच्चों ने इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अगर अच्छे से पढ़ा होगा तो डेफिनेट आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। फिर भी कुछ बच्चों के डाउट्स हैं कि सर रह गया था पेपर, फिजियो बहुत टफ I थी। मैं आपको इस सेशन को पूरी तरह इंश्योर कर दूंगा कि ये, ये जो वो जो क्वेश्चन आए थे वो अबव 90% से ऊपर वही पार्ट था जो हमने अपलोड किया था। Agree? BSc nursing part 1st year anatomy and physio का पेपर मैं अब आपके सामने रिव्यू करने जा रहा हूं। आप उस पेपर को ध्यान से देख भी लेंगे और बेशक आप अपना एक आइडिया लगा लेंगे कि आप किस स्कोर के आसपास हैं। मैं ये भी जानकारी दूंगा कि आपने किस पॉइंट में कितना कुछ लिखा होगा और ऑलमोस्ट कितने नंबर आपके आ सकते हैं। ठीक है, सेशन शानदार है, लास्ट तक बने रहिएगा, सुनिएगा मेरी बात को। और ये है आपके सामने पेपर रिव्यू कि सर रिव्यू हम इस पेपर का करने जा रहे हैं और specially human anatomy and physio paper 2022, 2022 में जो आपका पेपर अभी हुआ उसी के बारे में बात है। ये पेपर था आपके सामने और बेशक काफी बच्चे अभी परेशान भी हैं कि सर फिजियो इतना हुआ उतना हुआ नहीं हो पाया। मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इनमें से वो क्वेश्चंस थे जो हमने अपलोड किए थे। देखो ध्यान से, सबसे पहले आपने क्वेश्चन पेपर को बड़े ध्यान से पढ़ा होगा। इस क्वेश्चन पेपर में आपके सामने एक ही बात जो लिखी गई थी सबसे important, attempt any two from rest of the questions each section. हर एक पोर्शन में से आपको, चाहे वो आपका सेक्शन ए है चाहे वो सेक्शन बी है, इनमें से आपको बच्चा ये ध्यान रखना था कि सर दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और एक लास्ट क्वेश्चन है जो कंपलसरी है। आपने बेशक ढंग से पढ़ा होगा पेपर को और ध्यान से देखेंगे, ये देखो question number 4 of section A and B both are compulsory, बस ये इंपॉर्टेंट था। इसके अलावा फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है describe the following any three, कोई भी तीन करने थे, ये उन्हीं तीन में से थे जो हमने अपलोड किए थे एज ए गेस पेपर, है ना, इंपॉर्टेंट पेपर आपको मैंने दिया था। हाइपोथैलेमस, किडनी, क्रेनियल नर्व। बेशक मैंने वीडियो में कहा था कि इन क्वेश्चंस के आने की संभावना पूरी पूरी है, ऑलमोस्ट आ ही जाते हैं और आ ही गए। एक क्वेश्चन जो बच्चे घबरा गए थे, classification and structure of joint, मैंने आपको साइनोवियल जॉइंट बताया था, इसने तीनों जॉइंट पूछे थे। बेशक आपको साइनोवियल जॉइंट थोड़ा डिटेल में लिखना था, सिन आर्थ्रोसिस जॉइंट कौन से होते हैं, डाई आर्थ्रोसिस जॉइंट कौन से होते हैं, यानी movable, non movable, slightly movable, ये तीन टाइप के जॉइंट्स हैं जो आपको लिखने थे। बेशक आपने स्ल-, अगर साइनोवियल जॉइंट भी पूरा लिखा होगा तो अच्छे नंबर आप गेन कर सकते हैं इस शॉर्ट नोट्स के अंदर। एग्री? तो, आ, ये जॉइंट्स के बारे में आपके सामने जानकारी थी। साइनोवियल भी लिखा होगा तो आपके अच्छे नंबर आ जाएँगे। साइनोवियल जॉइंट के वो सारे type, synovial membrane, synovial fluid. Agree? अगला क्वेश्चन है write short notes on any three. इनमें से फिर आपको तीन करने थे। बेशक मैंने कहा था कि स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट, अ, खाली नहीं जाएगा क्वेश्चन। लंग्स और हार्ट के स्ट्रक्चर के लिए मैंने स्पेशली वीडियो में बोला था, ये क्वेश्चन आपके सामने था। एड्रीनल ग्लैंड डायरेक्ट मैंने 100% लगा के दिया था वीडियो में, मैंने ये बात बोली कि इस बार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होगा एड्रीनल ग्लैंड, और वही आया था क्वेश्चन पेपर के अंदर। नेक्स्ट वन सीएसएफ, ऑलमोस्ट आता ही आता है पेपर में, मैंने पहले भी कहा था कि सीएसएफ आप खाली नहीं छोड़ के जाएँगे, सीएसएफ पूरा पढ़ेंगे। तीन करने थे, आपने बेशक कर दिए होंगे तीनों। गॉल ब्लेडर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मेरे नहीं था, बट फिर भी गॉल ब्लेडर की स्ट्रक्चर बहुत आसान सी है। लीवर के जस्ट बिलो साइड में आपने देखा होगा कि गॉल ब्लेडर क्या काम करता है, कैसे हार्मोन्स एक्ट करते हैं और कंसंट्रेटेड बाइल कैसे बनता है उसके अंदर, इसके साथ साथ के साथ गॉल ब्लेडर की स्ट्रक्चर कैसे होती है, पाउच लाइक होता है, सारी बातें आपको लिखनी थी। तो ये शॉर्ट नोट्स था एक बेसिक सा पॉइंट। नेक्स्ट वन है राइट शॉर्ट नोट्स ऑन, फिर एक शॉर्ट नोट्स पे था क्वेश्चन। ट्रेकिया और ईयर ऑसिकल्स और साथ के साथ स्ट्रक्चर ऑफ स्किन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में था। तो डेफिनेटली आपको इनमें से जो पॉइंट जो है आपको मिस का जो आपने नहीं किया होगा, मुझे लग रहा है कि टंग की स्ट्रक्चर आप नहीं कर पाए होंगे। ईयर ऑसिकल्स बहुत ही आसान पोर्शन माना जाता है मिडिल ईयर का, आपने जानते भी होंगे मेलियस, इंकस, स्टेप्स, इसके बारे में लिखना था आपको। मेलियस कैसा दिखता है, हैमर लाइक, ये सारी बातें आपको। इंकस जो है वो एनविल शेप का दिखता है, स्टीरअप शेप का स्टेप्स दिखता है, ये सारी बातें आपको उसमें लिखनी थी। मिडिल ईयर के बारे में डिटेल में लिखाते हैं तो काम चल जाता आपका। एग्री? और ट्रेकिया, ट्रेकिया की स्ट्रक्चर हर कोई जानता है बेसिकली। ट्रेकिया का लेवल क्या होता है, 16 से 20 कार्टिलेजिनस रिंग्स होती हैं इसके अंदर, कैरिना वाला हिस्सा होता है। ट्रेकिया का मेन मकसद क्या होता है, ट्रेकिया में टिश्यूज कौन से होते हैं, ये सारी बातें ट्रेकिया के अंदर आपको लिखनी थी। अगर आपने इन तीनों में से मुझे जो लगता है, अगर आपने मेरे वीडियोस को पढ़ा होगा तो डेफिनेटली आपने पहला और दूसरा क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट करा होगा और इसमें आपने बेसिक शॉर्ट नोट्स के अकॉर्डिंग लिखा है तो आपके अच्छे नंबर आ जाएँगे। नेक्स्ट वन है राइट शॉर्ट नोट्स ऑन, ये कंपलसरी था, ये करना ही करना था। और इसमें क्वेश्चन देखिए आप, स्प्लीन, ये मैंने इंपॉर्टेंट में नहीं दिया था, बट स्प्लीन की स्ट्रक्चर आसान रहती है। लीवर मैंने पहले ही कह दिया था, लीवर आएगा ही आएगा, लीवर के फंक्शन, लीवर की पूरी स्ट्रक्चर। इसके अलावा डेल्टोइड मसल, मैंने एक ही मसल बताई थी जिसका नाम था डेल्टोइड मसल और वही आई एग्जाम के अंदर। और अगला है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, ये तो बेशक हर बच्चा जानता है कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में एक्सटर्नल जेनाइटेलिया, इंटरनल जेनाइटेलिया पूरा डिटेल में लिख के आना था। हालाँकि शॉर्ट नोट्स है, शॉर्ट नोट्स के हिसाब से आपको पूरा लिखना था। एग्री? तो I hope कि Anatomy का पेपर आपको बहुत शानदार हुआ होगा, मैं मानता हूँ ऐसा कि एना का पेपर इजी रहा है। इसके अलावा नेक्स्ट वन है आपका फिजियो का पेपर। फिजियो में आपने क्या करा होगा, Write in detail the regulation of respiration, tidal volume and vital capacity. देखो बच्चा, जब मैंने आपको वीडियो अपलोड किया था उसमें बताया था एक question pulmonary function test. Pulmonary function test का मतलब ही यही था, tidal volume, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume and last one residual volume. इसके अकॉर्डिंग हम कैपेसिटी भी निकाल सकते हैं। बहुत ही शानदार और आसान सा फंडा रहता है कि सर जब हमें कोई टाइडल वॉल्यूम पूछता है तो टाइडल वॉल्यूम में क्या करना होता है, तो सीधी सी बात है सर, कैपेसिटी पूछे तो ऐसे फॉर्मूला बना लो, टाइडल वॉल्यूम साथ के साथ inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume और लास्ट वन रेजिडुअल वॉल्यूम। इसके अकॉर्डिंग कैपेसिटी निकालना आपके टीचर्स ने आपको सिखाया होगा। ऊपर वाले टाइडल वॉल्यूम और आईआरवी को जोड़ देंगे तो बच्चा आ जाएगी इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। ईआरवी और आरवी को जोड़ देंगे तो डेफिनेटली आपके सामने आ जाएगी फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। अगर ऊपर के तीनों जोड़ देंगे तो डेफिनेटली आ जाती है बच्चा वाइटल कैपेसिटी, और ऊपर के चारों जोड़ देंगे तो आप लोग कहेंगे टोटल लंग कैपेसिटी। ये इस तरीके से पूरा पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट तैयार होता है। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि सर, अ, क्या करना था इसमें। बेसिकली आपको रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन के अंदर भी अगर आपने ब्रीदिंग करा है तो आपका पॉइंट सही जा सकता है। एग्री, अच्छे नंबर आपके आ सकते हैं। आपने अगर थोड़ा सा न्यूरल रेगुलेशन का भी जिक्र करा होगा आपने, डेफिनेटली मेडुला ओब्लोंगाटा का, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, साथ के साथ एन्यूस्टिक सेंटर, न्यूमोटैक्सिक सेंटर, एक तरीके से रेगुलेशन आप ये भी बता सकते हैं। हालाँकि पूरा ये एक बड़ा क्वेश्चन बन जाता है, इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन कैसे होता है। Yes, next one, write in detail about the following. इसमें आपको मैंने स्पेशली कहा था डब्ल्यूबीसी पूछा जा सकता है, क्लासिफिकेशन एज it is पूछ लिया, ल्यूकोसाइट के नाम से दिया। डब्ल्यूबीसी में आपने, आपने डेफिनेटली ग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट पढ़े होंगे, उसमें भी आपने अलग-अलग divisions, eosinophil, basophil, neutrophil, monocyte, lymphocyte पूरा लिखना था आपको, और ये सारा एक क्वेश्चन आपका है वो बन जाता है। जीएफआर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, अगर किसी बच्चे ने बोमन कैप्सूल और ग्लोमेरुलर के बारे में भी लिखा होगा तो एक अच्छे नंबर ले सकता है। जीएफआर के बारे में आप जानते हैं कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, दोनों किडनी के मिलियन नेफ्रॉन एक मिनट में कितना नेफ्रिक फिल्ट्रेट बनाते हैं वही उसकी जीएफआर होती है। डेटा आपको पता होगा 125 एमएल पर मिनट, ये डेटा भी कम नहीं होता, 180 लीटर पर डे के हिसाब से होता है पूरा। आप अगर जीएफआर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को लिखना है तो आपको बोमन कैप्सूल और ग्लोमेरुलर को भी लिख देते तो भी एक अच्छा नंबर आ जाता। एग्री। इसके साथ के साथ ईसीजी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मेरे नहीं था, बट फिर भी ईसीजी के बारे में एक नॉर्मल सा, अ, क्वेश्चन आता है कि P Q R S complex कैसे बना, टी वेव कैसे बनती है, छोटा सा पोर्शन लिखना था, कार्डियोग्राम क्या होता है, कार्डियोग्राफ क्या होता है। एग्री। और डाइजेशन इन स्टमक मैंने ऑब्वियसली बताया था, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन इंटेस्टाइन का और स्टमक का पूछा जा सकता है। मैंने पूरा मैकेनिज्म एक बड़े क्वेश्चन के तौर पे डाला था, तो इसने स्टमक में पूछा है, स्टमक के अंदर आपको डिटेल में लिखनी थी सारी बातें। नेक्स्ट वन, Define cardiac output, discuss the factor regulating stroke volume, what is the cardiac index. ये तीनों शब्द आपके कार्डियक साइकिल से रिलेटेड थे। मैंने आपको कार्डियक साइकिल का जिक्र करा था कि पूरी फिजियो कार्डियक साइकिल जब पढ़ते हैं बच्चा तो उसमें ये सारी बातें डिटेल में आती है। स्ट्रोक वॉल्यूम, कार्डियक आउटपुट क्या होता है, जैसे स्ट्रोक वॉल्यूम के बारे में हर बच्चा जानता है, amount of blood pumped by each ventricle within one beat, that is called stroke volume. और इसी को ही आप चेंज करके बच्चा कार्डियक आउटपुट निकाल सकते थे। Amount of blood pumped by each ventricle within one minute, that is called cardiac output. Agree? उसके बाद में end systole volume and diastole volume, ये भी आप बड़ी आसानी से निकाल सकते थे। एंड सिस्टोल वॉल्यूम 130 के आसपास and sorry end diastole volume 130 ml के आसपास और एंड सिस्टोल वॉल्यूम 60 ml के आसपास। कार्डियक इंडेक्स, कार्डियक इंडेक्स के बारे में हर बच्चा जानता है कि सर बॉडी स्क्वायर मीटर के तौर पे ब्लड जो है किस तरीके से पंप कर रहा है एक मिनट के अंदर, एक, अ, वेंट्रिकल जब पंप करते हैं तब किस तरीके से ये पूरी बॉडी को सप्लाई करता है, यही तो कार्डियक इंडेक्स था। अ, स्क्वायर मीटर के अंदर आपको बताना था बच्चा। तो ये सारी चीजें थी जो एक बड़ा क्वेश्चन बनता है। ये क्वेश्चन आप कार्डियक साइकिल से ही निकाल जाते हैं अगर कार्डियक साइकिल ढंग से आपने पढ़ा होता तो। फिर भी इनमें से आपको दो करने थे, मेरे अकॉर्डिंग शायद आपने पहला किया होगा और दूसरा किया होगा, तीसरे को आपने टच भी नहीं करा होगा क्योंकि आपको थोड़ा सा टफ लगा था कि सर ये सारी टर्म्स हमें नहीं पता, कार्डियक रिजर्व क्या होता है, कार्डियक डोमिनेंस क्या होता है, कार्डियक का आउटपुट क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, साथ के साथ कार्डियक इंडेक्स क्या होता है, आपको नहीं पता थी, सो आपने शायद इसे हाथ नहीं लगाया होगा। Next one, write short notes on, short notes आपको लिखना था। बेशक आपने फंक्शन ऑफ सलाइवा, सलाइवा का जिक्र तो बहुत आसान सी बात होती है कि सलाइवा में क्या-क्या चीजें होती है, उसके फंक्शन ही तो बताने थे आपको। सलाइवरी अमाइलेज, टाइलिन एंजाइम जिसका दूसरा नाम है डायस्टेज एंजाइम, इसके अलावा लाइसोजाइम एंजाइम इसमें प्रेजेंट रहता है और भी बहुत सारे सॉल्ट वगैरह ये सब सलाइवा में प्रेजेंट होते हैं, उन्हीं के फंक्शंस आपको लिखने थे। Next one, type of, uh, blood group, ये भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में डाला था, वीडियो चेक कर सकते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली 90% से ऊपर हमारा पेपर था। अगर आपने अच्छे से क्वेश्चंस को सुना होगा तो ये पेपर इजी गोइंग में निकल जाएगा आपका। फिर भी लास्ट पॉइंट पे आपको बताऊं, सेल मेम्ब्रेन फंक्शंस बहुत आसान सा क्वेश्चन है। रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, ये मैंने बताया भी था कि क्वेश्चन आने की संभावना है और अगर आपने वीडियो में देखा होगा उसमें भी ये क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। मोस्ट प्रोबेबली 90% के आसपास या उससे अबोव ये पेपर था हमारा। बच्चा घबराना नहीं है, आगे के जितने भी पेपर्स आप दे रहे हैं उनको बहुत अच्छे से दें। क्वेश्चंस अगर आपका खाली नहीं रखा, रखा है आपने, अगर आपने उसमें कुछ भी नहीं छोड़ा है तो आपके एक अच्छे नंबर आ सकते हैं। फिर भी किसी का अगर इक्का दुक्का क्वेश्चन छूट भी गया, अगर आपकी एना अच्छी हुई है फिजियो निकल जाएगी, फिजियो अगर अच्छी है तो एना निकल जाएगी। तो आप चिंता नहीं करें, आप अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं। अगर आप इस पेपर में 50 नंबर भी आप क्रॉस कर रहे हैं तो कुछ नंबर आपके स्कूल को, आपके जो कॉलेज वाले हैं वो भी आपके भेज देंगे। 15 से अबव भी अगर भेजते हैं तो आप 65 का आंकड़ा क्रॉस कर सकते हैं। एग्री? तो ये कुछ बेसिक सा पॉइंट था, मैंने आपको बताया। डरना नहीं है, घबराना नहीं है, बेशक आप सब पास हैं, मेरे अकॉर्डिंग पेपर इजी था, ज्यादा लेंथी नहीं था पेपर। हल्का सा मैं मान के चल सकता हूं कि फिजियो जो था इस बार के लिए हार्ड था, बच्चे शब्दों को नहीं समझ पाए, अदरवाइज काम हो जाता। सीधा कार्डियक साइकिल पूछता, आप निकाल डालते, पर आपसे टर्मिनोलॉजी पूछ ली, टर्मिनोलॉजी बच्चे के लिए लिखना आसान नहीं है, मैं मानता हूं ये बात, बहुत ही मुश्किल पड़ जाता है कि इस लैंग्वेज को भी कैसे बनाएं कि amount of blood pump by each ventricle within one beat और वन मिनट, तो कैसे स्ट्रोक वॉल्यूम और कार्डियक आउटपुट आ जाएगा। बहुत आसान सा है वैसे तो, टीचर्स के लिए आसान है, बच्चों के लिए मुश्किल है, मैं जानता हूं ये बात अच्छे से। तो अगर आप 40 से भी अबोव ले जा रहे हैं तो कुछ नंबर आपके कॉलेज वाले, अगर मैं 50 भी मान के चलूं तो आपके 55 क्रॉस हैं और आप पास हैं, हो जाएगा, घबराएं नहीं, आगे के पेपर की बहुत अच्छे से तैयारी करें। ये आपके सामने 2022 का पेपर था, एक छोटा सा रिव्यू मैंने आपको बताया। आने वाले पेपर्स में यही एक आपके लिए सबक रहेगा कि बच्चा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लास्ट मोमेंट पे जब आप पढ़ते हैं वो इतने काम नहीं आते जो कि पूरी साल लगातार अगर आपने पढ़ा होगा, एक एक सिस्टम वाइज टॉपिक को अच्छे से पढ़ा होगा, तो इतनी प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ता। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वही बच्चे चुनते हैं जिन्होंने पूरी साल अच्छे से पढ़ाई नहीं करी। फिर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ के भी अगर बच्चा अच्छे से निकाल लेता है तो much better. All the best, take care, stay connect, stay learning. आने वाला टाइम आपका बहुत बेहतर हो, मैं आपके साथ जुड़ा रहूंगा। आपकी कोई बात है, कोई कमेंट है, नीचे लिख सकते हैं। इसके बियॉन्ड अगर आपकी कोई प्रॉब्लम भी है तो बच्चा ध्यान से सुनेंगे। ये इंस्टाग्राम आईडी है आपके सामने, Anatomy wale guruji, आप मुझे वहां फॉलो कर सकते हैं, वहां मैं आपको मिल जाऊंगा। आपकी कोई क्यूरीज है, कोई क्वेश्चंस है, आप मुझसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं। यूट्यूब पे है ही ऑब्वियसली Anatomy wale guruji, comment section में लिखेंगे तो मैं जरूर रिस्पॉन्ड करूंगा। अदरवाइज मोस्ट प्रोबेबली इंस्टाग्राम पे मैं आपको जरूर मिल जाऊंगा। किसी भी बच्चे की कोई भी क्वेरीज है, मैसेज जरूर दें और आपका सॉल्यूशन होगा। Take care, all the best.